हेलो फ्रेंड्स, RRB की वेबसाइट पर ग्रूप D के एकजाम से संबंदित एक अपडेट आया है दोस्तों यहाँ पर देखिए Important Notice to Candidates Applied for CEN 02-2018 दोस्तों यह ग्रूप D एकजाम से संबंदित एक अपडेट है क्या है अपडेट दोस्तों मैं आपको नोटिस को डाउनलोड करके दिखा दे रहा हूं तो दोस्तों मैंने नोटिस पे क्लिक कर दिया है यह डाउनलोड करने के लिए आ गया और मैंने नोटिस को डाउनलोड कर लिया है तो दोस्तों यह रहा वो notice और देखिये दोस्तों notice में बताया क्या गया है यह आवजसक सुचना है बहुत ही जरूरी सुचना है दोस्तो इसमें बताया गया है कि परिच्छा की तिथी अभी तक निर्धारित नहीं की गई है और इसलिए अभी call later download नहीं किया जा सकता दोस्तो अभी तक group D का जो jam का date है वो fix नहीं हुआ है ठीक है और admit card भी अभी कुछ भी इसके बारे में नहीं आया है नहीं कहीं पर बताया जा रहा है ठीक है और सब यहां पर सफाई दी गई है कि जो group D का jam date है वो date अभी तक निर्धारित नहीं किया गया है दोस्तो पताया कि आए कि जब परिच्छा की तित्री निर्धारित की जाएगी तब रेल भरती बोर्ड ठीक है कोलकता के कारियाली website www.rbkorkata.gov पर e-call letter को download a link को प्लाम्त कराई जाएगी दोस्तो मैंने जो यह PDF लिया है यह जो notice है दोस्तो यह rrb Kolkata की website से लिया है इसलिए यहाँ पर Kolkata के बार में बता गया है दोस्तो यह आप अधर जोन का लेते हो तो अधर जोन का भी same to same ऐसा ही notice मिलेगा आपको बस वहाँ पर जो यह website बदला जाएगा ठीक है website चेंज हो जाता है अलग-अलग जोन का अलग-अलग website है दोस्तो यहाँ पर एक और चीज बताया गया है कि किरपया गलत खबरों पर ध्यान ना दे और ना ही परिच्छा की तिथी से सम्मंदित ना किली website को देखे दोस्तो बहुत सारे YouTube चैनल है और बहुत सारे ऐसे website है जिनोंने अपने मन से ही परिच्छा का तिथी घोशित कर दिया है ठीक है आप जाकर के देख सकते हैं कि बहुत सारे YouTube चैनलों ने अपने मन से ही परिच्छा का तिथी भी घोशित कर दिया है बहुत सारे website पर भी आप को बता दिया जाएगा ठीक है दोस्तों यहीं दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट न्यूस था आपके लिए जो ग्रूप D के .gov.in यहां पर जो भी यह टेस्ट अपडेट होगा वो आपको यहीं पर मिलेगा ना ही आपको किसी यूटूब चैनल पर जाना है ना ही किसी यहने वेबसाइट की बात को मानना है आपको जो मिलेगा अरर्बी का ओफिशियल वेबसाइट है .gov.in यहां पर जाकर कि आपको सारी जनकारी मिल जाएगी तो दोस्तों